नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अपना रस्तोगी और आप देख रहे हैं the leader Hindi. यूपी के जिला रामपुर में एक नहीं दो चुनाव हो रहे हैं। एक सौर सीट पर जहां से अब्दुल्ला आज़म विधायक थे, लेकिन मुरादाबाद कोर्ट से जाम लगाने के मुकदमे में दो साल की सजा होने पर उनकी विधायकी चली गई। आयोग यहां पर उपचुनाव करा रहा है। इस बीच azam khan की तबीयत बिगड़ गई है। वो अपने आवास पर निकाय चुनाव के प्रत्याशियों को सिंबल बांट रहे थे। उन्हें बेटे अब्दुल्ला आज़म और अदीब आज़म दिल्ली के सर गंगाराम अस्पताल ले गए हैं। azam khan का पहले भी इसी अस्पताल में दिल का इलाज हुआ था। रामपुर के सपा जिलाध्यक्ष वीरेंद्र गोयल ने बताया कि azam khan की हालत अब स्थिर है, पैर में इंफेक्शन बढ़ गया है, वो इसी वजह से ठीक प्रकार से चल भी नहीं पा रहे हैं। पिछले दिनों रामपुर कोर्ट में पेश हुए तो वहां सहारा लेकर चलते हुए दिखाई दिए थे। पैरों में पट्टी भी बंधी हुई नजर आई थी। अभी कुछ दिन azam khan को इलाज के लिए दिल्ली ही रुकना पड़ेगा। वहां उनका हार्निया का ऑपरेशन भी होगा। इस बीच प्रत्याशियों के चयन का काम रुका रहेगा। सौर विधानसभा सीट पर सभी की नजरें लगी हैं। इंतजार हो रहा है कि azam khan बेटे की रिक्त घोषित सीट पर किसे प्रत्याशी बनाते हैं, परिवार से या फिर बाहर से कोई उम्मीदवार सामने आएगा। उससे पहले उनके समर्थक उनकी सेहत के लिए दुआएं कर रहे हैं।